आज हम Class 12 के English का Model Paper करवाने वाले हैं, Model Paper Solution 2021-2020 के लिए, आप सबको पता होगे, Model Paper आया हुआ है काफी दिनों से, आज हम इसका Grammar portion का Complete syllabus करवाने वाले हैं, पूरा solution करवाएंगे Hindi English के साथ, यहाँ पर आपके सारी questions दे रखे हैं, यहाँ से आपका Grammar section शुरू होता है, यह वाला part तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियों को, चलिए देखते हैं, Grammar का जो आपका section C है, पहला है, Choose the correct option to answer the following question, यह निमिल्खित प्रस्णों के उत्तर देने के लिए आपको सही बिकल्प चुनना है, इसमें जो आपका पहला question दिया है, the absence of government in a country is called, the absence of government means सरकार की in a country means एक देश में कहला था, यानि किसी देश में सरकार की अनुपस्थिती क्या कहलाता है, तो आपका चार आपसन दिया है, मोनार्ची यानि जिसका नाम राजसाही, जिस भी देश में सरकार नहीं रहता है तो वहाँ पर उसको आपको दे रखा है, चलिए आगले question कि तरफ बढ़ते हैं, इसका भी वाला है, यानि यहाँ पर जो एक word दे रखा है, phrase inching, phrase inching towards, inching towards का मतलब बताब एक inch खेशकना है, थोड़ा सा खेशकना, तो इसका यहाँ पर हम अर्थ लेके चलेंगे, तो देखें, यहाँ पर चार options दिया है, you have an inching feeling, भुजरी मैसूस करना, some measure something, कुछ मापना, to move slowly in a direction, यही सही होगा, to move slowly in a direction, तो यहाँ पर वना answer भी दे रखा, to move slowly in a direction, यहाँ पर हो जाएगा, इस वीडियों का जो link PDF है, उसका discussion में आपको उसके link मिल जागा, वहाँ से आपको जाके डाउनलोड कर सकते हैं, इसको तयार कर लीजिए, देखें, अगला है, अगला है, अगला है, अगला है, अच्छा साथ में देखें, आप यह जो second वाला है, आपका, अल्प के साथ साथ, first वाला जो दिया है, इस केर में से दुरलब, कम जो रहता है, वो दुरलब रहता है, तो पहला और दूसरा दोनों हो सकता है, अगर यह option में तो आप अल्प मारेंगे, वो बाँसरा हो, यह जो आपका, यह पर अगर देखा जाये, तो हीज गलत है, हीज क्ँए यहाँ पे गलत है, अपका answer हो जायाँगा, क्योंकि यह पर हीजД नई होना चाहिए, वन सुट डू, हीजज यहाँ यहाँ पर नहीं चाहिए, रॉन तो डूटी होना चाहिए आपको यह पर ही रॉण है चले अगला क्यूशन देखते हैं अन्टो नेप्स आप हुआ यहां पर एक सेकंड सेनों नहीं है यह एंट्टोनेम्स का मतलब होता है बिपरीत सब्द क्या होगा अप्षन नमबर यह आपका सही अंसर हो जाएगा यहां पर आपका है फर्टी यानि उप जाओ question number five देखते हैं change anyone आप the following in the indirect speech indirect speech में इसको convert करना है I said don't waste your time I said don't waste your time यहाँ पर सलाह दिया जा रहा है तो advise का पर्योग होगा यहाँ पर answer हो जाएगा I advise not to waste his time not काम पर्योग करेंगे पहले I advise not to waste his time यह इसका indirect हो जाएगा second है आपका my mother said to me you can send your application online to यहाँ पर your होना चाहिए mistakes होगे your application online to इसका passive voice हो जाएगा my mother told me told him my mother told him that he could send his application online to तो यह इसका हो जाएगा passive voice तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगला question है combine anyone of the following as direction जैसा direction सुझाव दिया गया है दो sentences को जोड़ना है तो पहला क्या है I can give you address my mother gifted it to me यहनि मेरी माता के दर्व मुझे गिफ्ट दिया जा सकता है इसको हमें complex sentence में बनाना है तो complex sentence इसका क्या होगा है यहाँ पर एमने टांसलेट कर रखा है I can give you address which my mother gifted to me I can give you address which my mother gifted to me एक complex sentence हो गया अगला है do it leave it do it करो इसे leave it छोड़ दो इसको compound sentence में हम क्या करेंगे जोड़ देंगे तो compound sentence में जोड़ने के लिए हम इसमें आर का प्रयोग करेंगे तो answer हो जाएगा do it or leave it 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 अच्छा यहाँ पर देखिए आर यह वाला आर ना होके यहाँ पर ओ आर रहेगा यह mistake हो गया यहाँ पर ओ आर ओ आर यह वाला आर यहाँ पर रहेगा बात के लिए do it और आनि अथवा लेव इट करो या फिर इसे छोड़ो तो इसको आप सही कर लीजिएगा आगे देखिए चेंज इन एनिवन आप दा फालोइंग आज डायरेक्शन देखो लिखने में थोड़ी बहुत mistake कहीं कहीं हो जाती है तो हमें क्या करना जैसा सुझाव दिया गया है पाईसी वाइस में हमें इसको convert करना I can do it को तो यहाँ पर आप इस भी परियोग कर सकते है इस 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 इचेंज करना रहेगा ज्यादा तफ नहीं रहता है कि अगला क्यूसर देखते हैं करेक्ट एनिवन आप दा फालोइंग संटेंस निम लिखे तो आक्क्यों में से किसी एक को ठीक करो यह में इसमें से किसी एक को सीधा करना है जो की गलत है यहां पे द्यान देना आप मुझसे वरिष्ट है यहां पे द्यान का परियोग नहीं होता है Senor Junior Word के साथừ Den का परियोग नहीं कर सकते वलकि सिरो का परियोग किया जाता तो prayer감 में अगला क्यूस्टन हैर और ग्रेजिंग मावेशी जर रहे हैं तो यहां पे और ग्रेजिंग यह आर है आपका और क्या है प्लूरल है तो प्लूरल यहां पर गलत है बात के लिए रहे आगे देखते हैं यहां पर कुछ वर्ड दे रखें इनको अपने संटेंस में आपको ढालना है पहले रेखेंगा रसे प्लाना है इसको ट्रान्सलेट करके हम ढ़लेंगे अपने सब्सक्राइब किसए दिन जवाब रहता है तो अगले दिन यहीं पिजी आप मना कर देए देञा जिस दिन आप परिसान रहते हो तो अगले दिन आप स्रॉल यू बोड डैनि मेर रिफिज Kalim लिए दिनुम्स मना करना तो मुझह सरॉल Party मना कर सकते हो इस chỉ की तुम सरॉल सभण करोगे आगे देखिंगे मिषैस दूसरा है सेल डंधे सेल इसमेन इसमें सी डाै तो पहले सेल के और तूंहीं नहीं की बात करेंगे आला किसेदा है पहले सेल के और दूसरे सेल का मतलब है वी जानतो को उसका के बारे में यानि हम जानुवर की कुषका के बारे में पढ़ते हैं कोई भी एक संटेंस आप इसमें ढ़ाल सकते हैं नेस्ट आपका है translate the following passage in English अनुबाद, यह जो translate है आपको, यहाँ पर देखिए जो translation दिया है, यहाँ पर आपको यह translate हिंदी में देगा, इसका अनुबाद आपको English में करना है, तो हमने already इसको कर रखा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर translate हमने पूरी त के साथ study कर रहे थे, ठीक है, तो यहाँ पर आगे है, अमेरिका, अमेरिका जो था, where he used जो परियोग किया करते थे, पकाने के लिए, his own food अपना भोजन, जो वो क्या करते थे, अमेरिकन लोग जो थे, वो अपना भोजन पकाने के लिए इस्तमाल किया करते थे, ठीक, आगे देखे, one day, एक दिन, he was going to have a meal, एक दिन वे कुछ मिल चले, then some hungry, then some hungry, then some hungry children came, तभी कुछ भूखे बच्चे आया, and stood nearby, और उनके पास खड़े हो गया, यानि, एक दिन वे कुछ मिल चले, और कुछ भूखे बच्चे आके उनके पास खड़े हो गया, फिर आगे देखे, स्वामी विवेकानन्द डिस्ट्रिबूटर, स्वामी विवेकानन्द डिस्ट्रिबूटर कर दिया, बाट दिया, आल हिच्चा पातीज, अपनी सभी रोटियों को एमंग बीच में, दो चिले, उन बच्चों के, स्वामी विवेकानन्द अपनी रोटियों को उन बच्चो हो गई है ठीक यहां से आप देख सकते हैं यह वाला जो पॉर्शन है आपका इस टेड़िंग विधिया ओमें चिल्डन यहीं तक आपका यह पॉर्शन कंप्लीट हो जाता है बात के लिए तो इसके बाद आपका नहीं है और इसका जो ट्रांसलेट है आपको यह पीडियेफ म चले देखे यहां से डिलीट हो गया था इसको हमने सही कर दिया है सिंग दिस यह देखकर दा ओमें नास्क आउरत ने पूछा यू है यहां पर भी रहेगा मिश्टिक हो गया यू है गिवन आल्दा चपाति तुमने तो सभी रोटिया दे दी टू ही चिल्डन बच्चों को इट इज नौट इन माई इस्टों में चैप मेरे पेट में नहीं देन बलकि इन दियर इस्टों में इनके पेट में यानि यह भूख में उससे ज़्यादा इनके पेट में लगी है यानि मुझसे ज़्यादा भूख इन बच्चों को लगी है दजवाय आप गिविंग इज कोई खुशी खुद पराप्त करने से जादा आनंद मिलता है दूसरों को खुशी देने मी मैं अपनी खुशी से जादा खुशी भुशी हमें दूसरों को खुश देखकर मिलती है तुस dageं में विव का अनंद की कहाली थी यह आपका कम्प्लीट हो गया है यहां से आप इसको पूरा तयार कर लीजिएगा ठिक और अच्छे से एक्जाम देके आईएगा